You cannot change your future, but you can change your habits. Surely habits will change your future. हम अपना भविश नहीं बदल सकते हैं, लेकिन अपने आदत को बदल सकते हैं, और निश्चित ही आदत हमारे भविश को बदल देगा. इनहीं सेंटेंसों को चरितार्थ करने के लिए 30 दिनों का चैलेंज लेकर हम लोग यहां जीम करने एभिरी डे तकरीवन आया करते हैं, और यह मनियर गराम है, यह महमदीपूर पंचायत के अंतरगात आता है, थाना महिवदी नगर, जिला समस्तिपूर राज बिहाद. यहां यह बहुत यह पावन अस्थल पर यहां जीम को एस्टेबलीज किया गया है, यहां की मुखिया कलपना देवी, उनके पती समाज से भी चंदरकेत कुमार सिंग और पिंकू सिंग ने जीम को एस्टेबलीज कराने में अपना महत्पून योगदान दिये हैं, हम लोग क चाहूंगा कि दिल से अपने समाज की और से अपने पंचायत की और से मुखिया कलपना देवी, चंदरकेत कुमार सिंग, उर्फ पिंकू सिंग सवाज से भी उनको धन्यवाद देता हूं कि उन्हों ने यहां पर जीम एस्टेबलीज करने में बहुत पून भूमी का अदा क किया, साथ ही साथ उन्होंने अच्छे जगे का सेलेक्शन भी किया, अच्छे लों का सेलेक्शन भी किया, ऐसे क्या है कि सेहरों में जीम होता है, जीम सेहरों में बहुत कॉस्टली होता है, दूसरा बहां क्या होता है, कि एक रूम के अंदर जीम का वेवस्ता होता है, जहा और भी जो गरामीन आते हैं, जो इस जीम का लाब उठाते हैं, मैं चाहूंगा उनका भी परिचय हो, अपना वो विचार ब्यक्त करें. यहां का मैं महंत हूँ, और यहां पर जो समाख से वी पिंकु सिंग, जो इस जीम लगाए हैं, और यहां हिंदू और मुशलमान का कोई बेद भाव नहीं है, सभी एक समान से जीम करते हैं, और यहां खुले मैदान में जीम है, और इसके बाद, जीम हम लोग तिस दिन डेली आते हैं और करते हैं, यहां कलपना देवी मुखिया, पिंकु सिंग, सब इस ब लगबाए हैं, जीम के अस्तर से, हम लोग महंत के, यहां बहुत दिनों से, यहां मठ है, और महंत जी रहते हैं, सब कार्जवार्ज, और खुले में जीम लगता ह है, और हमारा नाम नंदलाल जादव, घर चकला, जीला समस्ति पूर है, इले के हम लोग ब्रावर जीम करने 30 दिन तक आते हैं, और सब भाई मिलके, हिंदू मुश्लिम, एक साथ मिलके, हम लोग जीम करते हैं, और लाब उठाते हैं, यह जो परिसर हैं, आप देख सकते हैं कि आप यह परिसर, इसको मनियर मठ कहते हैं, और यह मनियर मठ एक एतिहासिक जगह है, इसका इतिहास बहुत पुराना है, और खासकर कि इस एलाके में जोगदान इस मठ का बहुत ही अदुतिये रहा है, और यह मठ हमेशा से क्या है कि हिंदू मुस्लिम एक्ता का परतिक ब सभी समुदाई के आते हैं, और गुरुगा पुजा में सहजोग देते हैं, और इंज्वाइ करते हैं, तो नाज का भी यहाँ पर प्रोग्राम होता है, तो इस परकार से यह मनियर एतिहासिक जगह है, आपको चुकि और सारा जीम देख सकते हैं, यहां बहुत से जीम के यह इस channel के माधम से जो viewers को जानकारी देना है कि ये एक जो कथन है कि you cannot change your future but you can change your habits, your habits will change your future कि हम अपना भविस नहीं बदल सकते हैं लेकिन अपने आदत को बदल सकते हैं और आदत निशित ही हमारे भविस को बदल देगा तो हम लोग क्या है कि यहां 30 दिनों का challenge लेकर everyday morning में early morning about लगभग 4 बज़े सुबह में आते हैं और तकरीवन 6 बज़े तक gym करते हैं तो मैं इस channel के माधम से जो भी viewers हैं उनको ये संदेश देना चाहता हूं कि आप भी कोई ऐसा habits लें खास करके ब्यायाम करने से संबंधित exercise करने से संबंधित ताकि आप physically fit रह सकें ऐसा कहा जाता है कि स्वास्त ही धन है तो स्वास्त रहना जरूरी है अभी बहुत से क्या है कि देखने को मिलता है कि मोटापा की सिकार हो जाते हैं बहुत से बीमारी के सिकार हो जाते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये जीम एक ऐसा, मानने के चलिए ये ऐसा कहें कि ऐसा एक बिवस्ता है, ऐसा एक दवा है, कि ये मनुस्य के जीवन में एक दवा का कार्ज करती है, और जीम मैं समझता हूँ कि ये अब चुकि क्या है कि यह गरामीन अस्थल है लेकिन गरामीन अस्थल में यह जीम का दवस्ता है और इसके बाद आप देखेंगे कि कैसे हम लोग एभरी डे जीम करते हैं आपको बजाबता वो भी कैमरे पर रिकॉर्ड करकी दिखाया जाएगा तो इस चैनल के मादम से जो भी वर्ट से उनकों से यही कहना है कि यह जीवन में जो परिवर्तन जो टेक्निक फर्मूला लाता है उसका नाम है 30 डे चैलेंज यानि कि अगर किसी भी कार्ज को हम 30 दिनों तक लगातार करें लगातार करें करते रहें तो क्या होगा कि यह हमारे जीवन में एक परकार से आदत बन जाएगा और जब आदत हमारे जीवन में यह जब बनेगा तो हमारे जीवन में यह करांति कारी परिवर्तन लाएगा तो यह 30 डे चलेंज है यह 30-day चलेंज हम सभूँ को लेना चाहिए और लेकर हम सभूँ को अपने जीवन को सफल बनाना चाहिए आप देखिए यह कुछ और भी मेंब जो आते हैं यहां जीम करने के लिए तो सारांस यह कहना है कि इस फॉर्मूला को जरूर यूज जीवन में करना चाहिए कि you cannot change your future but you can change your habits, surely habits will change your future, कि हम अपना भविस नहीं बदल सकते हैं लेकिन अपने आदत को बदल सकते हैं और आदत निशित ही हमारे भविस को बदल देग तो जीवन में कोई ऐसे आदत को लिया जाए और उस आदत को 30 दिनों तक लगातार किया जाए यानि एक कार्ज को 30 दिनों तक लगातार किया जाए जिससे क्या होगा कि आटोमेटिक क्या होगा कि हम सवस्त रहेंगे और इसके इलावा बहुत से ऐसे चलेंज है जैसे पढ़न का challenge है exercise करने का challenge है तो इसके अलावा आपको और भी हम लोग किस परकार से exercise करते हैं बैयाम करते हैं आप देखेंगे तो संपुन जो viewers है या जो देखेंगे उनसे appeal करना है कि आप एक सुवह में कोई नो कोई exercise करने का कोई भी habits को जरूर develop करें और मैं इस कथन को फिर से दोहरा कि you cannot change your future but you can change your habits surely habits will change your future हम अपना भविस नहीं बदल सकते हैं लेकिन अपने आदत को बदल सकते हैं और आदत निशित ही हमारे भविस को बदल देगा यह जीम देख लिए यह देख सकते हैं यह हम लोग किस परकार से जीम करते हैं मैं चाहूंगा कि इसका आप भी लाब लाका है लेकिन क्या है कि यहां के जो गया परती निदियां बहुत कंसस हैं यहां के लोगों का स्वास ठीक रहे उसके लिए उन्होंने बजाबते यह जीम को एस्टेबलीज कराने में सजोग किये हैं हम सभी यहां आते हैं और इस चैनल के माद्धम से पंचाइद के महमध बार नागरिक हैं उनसे अनुरोद करना है कि यह जीम का आप लाब उठाइए यहां किसी भी परकार का जैसा कि महंध सहाब महंध जी ने भी बताया यहां किसी भी परकार का भेदभाव नहीं है इस तिरी पुरू सभी समान है यह 24 घंटा जीम आपके सेवा के लिए ततपर रहता है कोई भी चाहें आम आदमी यहां आके इस जीम का लाब उठा सकते हैं तो आसा और उमीद किया जाता है कि यह जीम आपके जीवन में निशित ही करांतिकारी परिवर्तन लाए हमारे जीवन में करांतिकारी परिवर्तन लाए हम सभी स्वस्त रहें निरोग रहें यह अभी उदेश से क्या है कि यह जीम लगाया गया है तो आसा और उम्मिद किया जाता है कि यह जीम आपको निशित ही यह इसका जो उदेश है अच्छा है आप इसका लाब उठाएं यह मनियर गराम पंचायत महमधीपूर थाना मोहिद नेकर जिला समस्तिपूर बिहार की यह तो आसा उम्मिद किया जाता है कि जो भी वर्स है आप जहां भी रहते हैं भारत के विश्व के किसी भी कोने में रहते हैं आप जरूर जीम करें और अभी आप देखेंगे किस परकार से अभी और भी जो जीम के परकार है हम लोग करने का कोशिस करेंगे तो आसा उम्मिद क जाता है कि सभी इसका लाब उठाएंगे तो ये जो कथन है ये जो करांतिकारी कथन है कि you cannot change your future but you can change your habits, severely habits will change your future कि हम अपने भविस्त को नहीं बदल सकते हैं, अपने आदत को बदल सकते हैं और निशीत ही आदत हमारे भविस्त को बदल देगा तो इस मॉर्णिंग में जिनके यहां जीम नहीं है, कोई बात नहीं है, उनसे निवेदन है, कि आप कोई भी exercise कर ले, भले ही आप दो मिनट से सुरुआत करें, पाँच मिनट से सुरुआत करें, और आने वाले दिनों में क्या होता है, कि सुरू का रिजल छोटा होता है, आने करेंगे कि morning में जरूर कुछ न कुछ exercise करें, अगर वो exercise करते हैं, तो वो स्वास्त रहेंगे, और जब वो स्वास्त रहेंगे, तो उनका मानसिक इस्तिती भी ठीक रहेगा, तो यही आसा उमीद करता हूं, और भी बहुत से आइटम है, जो अभी आपको देखने को मिलेंग करेंगे, चुकि थोड़ा आज क्या है कि थोड़ा लेट है, लेकिन क्या है कि फिर हम लोग regular होंगे, तो इस जीम का आप भी लाव उठाएंगे, आप जहां भी है, आप अपने घर पर हैं, कोई बात नहीं, आप दो मिनेट से सुरुआत करें, आप जहां कहीं भी हैं, अग हम अपने भविस को नहीं बदल सकते हैं, लेकिन आदत को बदल सकते हैं, और आदत निशित ही हमारे भविस को बदल देगा, तो कोई भी कार्ज कहना ये है कि 30 डे चलेंज लेना है, यानि कि अगर 5 मिनेट ही करना है, लेकिन 30 दिन लगातार करना है, दो मिनेट ही करना है, 30 इस दिन लगातार करना है और करते रहना है करते रहना है जब तक ये habits के रूप में परिनत नहीं हो जाता है तब तक करते रहना है तो और भी अभी आपको किस परकार से जीम होगा आपको देखने को मिलेगा अगर आपको ऐसा लगे कि ये जानकारी आपके लिए बहुत अच् या exercise करना चाहिए या morning walk करना चाहिए तो इस channel को like कर लेंगे subscribe कर लेंगे और भी आपको item देखने को मिलेगा यह channel जो भी देखेंगे उनको देखने के लिए धन्यवाद कि अ कर दोथ और भीजिवडेंग अब बंडर यंअगे ज कि माचेंगे को का ला हाद। कि माचे हाद, आंगे हाद, आंगे हाद virus 95 % कर दो किंगे ह।ाओ तो दो कि अरा भippers नुगा है आट हा लोत हा लोगन後 हम है झालёз तिए झाल पैंग, झाल पैंग झाल, झाल, ज कोई आड़ें दो ये को झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सब्सक्राइब कर दो झाल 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 झाल